नमस्कार दोस्तों, National Updates के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। चलिए देखते हैं आज के महत्वपूर्ण अपडेट्स। दोस्तों, पहली अपडेट Ludhiyana पंजाब से है, जहां दोस्तों Ludhiyana को भारत का मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। वहीं दोस्तों जल्द ही Ludhiyana के अंदर एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। इस परियोजना की डीपीआर निर्माण का सारा कार्य पूरा हो चुका है तथा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया इस एयरपोर्ट को बना रही है। इसके लिए दोस्तों डीपीआर के अकॉर्डिंग 135 एकड़ के क्षेत्र में सिविल टर्मिनल बनाया जाएगा। साथ ही यहाँ पर ग्यारह दशमलव इकतीस करोड़ की राशि से अभी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया 630 मीटर लॉन्ग बिल्डिंग वॉल तथा 5.1 किलोमीटर लॉन्ग और 5.5 मीटर चौड़ी अप्रोच रोड का भी निर्माण कर रही है। इसके अलावा दोस्तों अभी इस अप्रोच रोड का 50% कार्य पूरा किया गया है। दोस्तों एयरपोर्ट टर्मिनल करीब 2000 स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में फैला होगा। ये एयरपोर्ट करीब 300 पैसेंजर पर आवर की कैपेसिटी हैंडल करने के लिए कैपेबल होगा। टर्मिनल के साथ साथ यहाँ पर taxi way, building wall, approach road समेत कई प्रकार की फैसिलिटीज डेवलप की जाएंगी ताकि जो यहाँ पर यात्री है उनको कठिनाई का सामना न करना पड़े। दोस्तों मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग 161.28 एकर्स एक्वायर्ड किया है फॉर द एयरपोर्ट development. इसमें करीब 135.5 एकर्स लैंड पर अभी एयरपोर्ट टर्मिनल का निर्माण होगा, समेत और भी चीजों का निर्माण होगा और बचे 25 एकर्स को फ्यूचर development के लिए खाली रखा जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट गोरखपुर उत्तर प्रदेश से है, जहां दोस्तों जल्द ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री गोरखपुर में Mahayogi Guru Gorakhnath airport terminal building इसके एक्सपेंशन के लिए आधारशिला रखेंगे। दोस्तों इस एयरपोर्ट एक्सपेंशन में करीब 26.67 करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रस्तावित किए हैं। वहीं दोस्तों इसके अलावा कल गोरखपुर लखनऊ के बीच फ्लाइट सेवा भी शुरू की जाएगी। कुल मिलाकर दोस्तों करीब 12 फ्लाइट्स कल के बाद गोरखपुर से रेगुलरली सेवा देंगी, यानी कि यहाँ पर 12 फ्लाइट्स रेगुलरली अवेलेबल होंगी जो कि न्यू दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद, प्रयागराज इन जैसे महत्वपूर्ण शहरों तक जाएंगी। दोस्तों next update airport authority of India से है, जहां दोस्तों कुछ दिनों पहले एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने बिड्स इनवाइट किए थे for the development of flying school at 5 airports in India. तो करीब दोस्तों 6 कंपनियों ने बिड्स जीता है, करीब 12 कंपनियों ने बिड सबमिट की थी, तो ये 6 कंपनियां जीती हैं। दोस्तों इन Flying school का development एयरपोर्ट पे करा जाएगा और इसमें जीएमआर ग्रुप समेत बहुत सारी कंपनियां हैं। करीब 9 फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल्स बनाए जाएंगे सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा इन कंपनियों के जरिए। दोस्तों Flying school बेलागावी, जालगांव, कालाबुरागी, खजुराहो, लिबारी इन एयरपोर्ट्स पर स्टैब्लिश किया जाएगा। दोस्तों Flying school वो जगह होती है जहां पर एयरक्राफ्ट को उड़ाने की ट्रेनिंग पायलट्स को दी जाती है। यहाँ पर बेसिक तथा इमरजेंसी स्किल डेवलप की जाती है एयरक्राफ्ट को उड़ाने के लिए और यहाँ से लाइसेंस भी दिया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट भारत के Ease of doing business से संबंधित है, जहां दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट ने देश में निवेश बेहतर करने के लिए पहले ही बहुत सारे कदम उठाए हैं। मैंने उस पर बहुत बार चर्चा की है। दोस्तों सरकार ने राज्य सरकार को आदेश दिए थे कि वो Ease of doing business reform पर काम करें।
करीब अभी देखा जाए अपडेट की बात करें तो 20 राज्यों ने ease of doing business reform पर कार्य किया है सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग, और उनको दोस्तों उनकी जीएसडीपी का 0.25 परसेंट एडिशनल कर्ज भी मिलेगा, जिससे वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर सकते हैं, कई सारी परियोजना चला सकते हैं। वहीं दोस्तों सरकार इस पर एक और बड़ा कार्य करने जा रही है। 15 अप्रैल को सरकार एक single window portal clearance system launch करने जा रही है। दोस्तों इस सिस्टम के लागू होने के बाद भारत के अंदर कारोबार बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा इन्वेस्टर्स के लिए, और इन्वेस्टर्स भारत के अंदर निवेश करना भी पसंद करेंगे। इससे दोस्तों भारत के अंदर एफडीआई अट्रैक्शन बढ़ेगा। इस प्लेटफॉर्म का स्पेशल पर्पस भारत के अंदर जो भी निवेश कर रहे हैं उसमें जो समय काल लगता है उनके इन्वेस्टमेंट भारत में इनिशियल स्टेज तक पहुंचने की, वो काफ़ी आसानी से हो जाए। यहाँ पर उन्हें क्लियरेंस बहुत ही आसानी से मिल जाए। दोस्तों इसमें केंद्र सरकार और सभी विभाग इस portal पर होंगे। यहाँ पर दोस्तों सरकार के अनुसार ये कहा जा रहा है कि जो भी इन्वेस्टर्स इन्वेस्टमेंट करेंगे उनको यहाँ पर क्लियरेंस मिल जाएगा एकाएक, जिससे समय की बचत होगी और उनका निवेश जल्द ही पटरी पर देखने लगेगा। तो दोस्तों ये एक अच्छा कदम है भारत सरकार का भारत के अंदर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के माहौल को बेहतर करने तथा एफडीआई को अट्रैक्ट करने के लिए। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट Suez canal से है, जहां दोस्तों Suez canal या सुएज नहर एक प्रमुख व्यापारिक मार्ग है तथा एक व्यस्त मार्ग है। दोस्तों ये मिस्र में स्थित है। दोस्तों ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण मार्ग है क्योंकि यहाँ पर एशिया से यूरोप तक का व्यापार होता है। यहाँ पर साउथ एशियन कंपनी, चीन, भारत समेत बहुत सारे देश का लगभग बहुत ही ज़्यादा प्रतिशत व्यापार इसी रास्ते से यूरोप से होता है। यहाँ पर दो दिन पहले एक घटना हुई थी जिसमें चीन का एक फुल लोडेड कंटेनर शिप यहाँ पर फंस गया है, जिसके कारण 300 से ज़्यादा जहाज यहाँ पर अटके पड़े हैं। तो इससे दोस्तों एशिया और यूरोप के बीच व्यापार बाधित हो रहा है, न केवल यूरोप बल्कि अमेरिका से भी। वहीं दोस्तों बात करें भारत की, तो भारत में इससे आयात प्रभावित हो सकता है, क्योंकि दोस्तों भारत में भारी मात्रा में आयात यहाँ से होता है। आंकड़ों के मुताबिक 200 मिलियन डॉलर का इंपोर्ट एक्सपोर्ट इस रूट से Bharat North America, South America और यूरोप से करता है। यहाँ पर petroleum products, iron, steel, automobile, handicraft, इन सब का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किया जाता है यूरोप, साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका को। तो इससे भारत का एक्सपोर्ट भी प्रभावित हो सकता है और इंपोर्ट भी। दोस्तों कल मैंने आपको बताया था साउथ अमेरिका के देश गुयाना से भारत ने क्रूड ऑयल खरीदा है, जिससे कुछ ही दिनों में भारत के अंदर क्रूड ऑयल आने वाला है। यहाँ से ये भी बाधित हो सकता है क्योंकि गुयाना से जो भी माल आना था वो इसी रूट से आना था। वहीं दोस्तों रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग इस नहर को खोलने में करीब एक सप्ताह लगेगा, क्योंकि दोस्तों ये समय काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए मंत्रालय ने कहा है कि कुछ ही दिनों में नया अल्टरनेटिव रूट यूज किया जाएगा, जो कि दोस्तों अफ्रीका के रास्ते है। हालांकि दोस्तों ये रूट पहले रूट के मुकाबले 9000 किलोमीटर ज़्यादा लंबा है, फिर भी दोस्तों अब इसी रूट को यूज़ करना पड़ेगा, इसके सहारे भारत को व्यापार करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों कुछ Start-up Updates देखते हैं, जहां दोस्तों भारत के आईटी स्टार्टअप डॉट पीसी ने फ्राइडे को 200 करोड़ रुपए का फंड रेस किया है फ्रॉम गूगल, पेयू समेत कई सारे फार्म से। वहीं दोस्तों जेटवर्क जो कि एक इंडियन स्टार्टअप है, उसने करीब 8.3 मिलियन डॉलर का फंड रेस किया है फ्रॉम मैनी इन्वेस्टर्स।
सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए।